तो आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है कि जो हमारा एयर कंडीशन यानी कि एसी होता है, वो एक घंटे में कितनी इलेक्ट्रिसिटी, कितने रुपए की इलेक्ट्रिसिटी को खर्च करता है। और आप उससे आसानी से फ़ोन से या फिर अपने कैलकुलेटर से किसी भी तरीके से आप आसानी से निकाल सकते हैं। कोई इसमें ज़्यादा कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको अपने कैलकुलेटर का यूज़ करना है। मैं दोनों तरीके बताऊंगा, लास्ट में वो तरीका बताऊंगा, पहले इस तरीके से आप निकाल लीजिए। सो यहाँ पे मैंने कुछ नंबर्स ले रखे हैं, जैसे मैंने एक टन का एसी ले रखा, डेढ़ टन का एसी ले रखा और दो टन का एसी ले रखा। सो इन एक टन के एसी को आप अगर 3.5 से मल्टीप्लाई कराएंगे सो उसका किलो वाट निकल आएगा। जैसे कि मैं डेढ़ टन के एसी को 3.5 से मल्टीप्लाई कराएंगे तो उसका किलो वाट निकल आएगा। वैसे मैंने दो टन के एसी को 3.5 से मल्टीप्लाई कराया सो उसका जो किलो वाट है वो निकल के आ गया। ये सारी चीज़ें निकल के आ गई। उसके बाद मैं इनको कन्वर्ट करूँगा किलो वाट आवर्स में, यानी कि अब मेरे को पता करना है कि जो मेरा एक टन का एसी है उसका मैंने किलो वाट तो निकाल लिया, लेकिन मैं कितने घंटे यूज़ करता हूँ। अब जो मेरा एक टन का एसी है उसमें मैं दो चीज़ें मल्टीप्लाई कराऊंगा। पहली चीज़ कि मेरा एक एसी है, यानी कि ये है नंबर, नंबर ऑफ़ एसी, और ये है कि मैं कितने घंटे यूज़ करता हूँ, यानी कि ये हॉर्स। तो इन सबसे मल्टीप्लाई कराना है, मतलब ये मेरा एक एसी है और इसको मैं एक घंटे चलाता हूँ। एक टन के एसी को मैं एक एसी को एक घंटे चलाता हूँ, सो इसका मैं निकाल लूँगा किलो वाट आवर्स। तो ये मैंने निकाल लिया, ठीक। वैसे ही मैंने अपने डेढ़ टन के एसी को निकाल लिया है कि मैं एक एसी को एक घंटे चलाता हूँ। उसी तरह मैंने अपने दो टन के एसी को निकाल लिया है कि मैं इसको एक एसी को एक घंटे डेली यूज़ करता हूँ, ठीक। अब मेरा एक किलो वाट आवर्स निकल आया है। अब मेरे को सिंपली क्या करना है, जैसे इक्वल टू होता है वन यूनिट। अब मेरे यहाँ एक यूनिट का प्राइस जो है वो छः रुपये पर यूनिट है। सो आपको सिंपली क्या करना है, आपने जो भी निकाला है किलो वाट आवर्स पहले फॉर्मूले से, सो वहाँ पे क्या करना है आपको, जो भी यूनिट जितने रुपये यूनिट है आपकी उसको उससे मल्टीप्लाई करा देना है। जैसे कि ये मेरे पास है थ्री पॉइंट फाइव इंटू सिक्स, इसको मैंने मल्टीप्लाई करा दिया तो मेरा आ गया ट्वेंटी वन रुपीज़, यानी कि एक घंटे में मेरा जो एयर कंडीशन है वो इक्कीस रुपये की इलेक्ट्रिसिटी को खाता है। वैसे ही जो मेरा डेढ़ टन का एसी है उसका मैंने किलो वाट आवर्स निकाला, यानी कि फाइव पॉइंट टू फाइव, इसको मैं मल्टीप्लाई कराऊंगा सिक्स से, सो मेरा जो निकल आएगा थर्टी वन पॉइंट फाइव रुपीज़, यानी कि इतनी इलेक्ट्रिसिटी ये मेरा डेढ़ टन का एसी एक घंटे में खाता है। वैसे ही मैं यहाँ पे निकालूंगा कि ये जो मेरा दो टन का एसी है उसको मैंने निकाला सात के डब्ल्यू एच और इसको मैं मल्टीप्लाई करा दूंगा सिक्स से। जैसे ही मैं सिक्स से मल्टीप्लाई कराऊंगा मेरा निकल आएगा कि ये फोर्टी टू रुपीज़ खाएगा मेरा एक घंटे में इलेक्ट्रिसिटी को। अब सिंपली शॉर्टकट के लिए आपको क्या करना है, जैसे कि आपको कुछ भी नहीं करना, अपने फ़ोन या मोबाइल में कैलकुलेटर को ओपन करना है, ठीक। ओपन करना है, उसके बाद क्या करना है आपको, जैसे कि आपका एक टन का एसी है, डेढ़ टन का एसी या दो टन का एसी, सो आपके एसी पे सिंपली लिखा होगा, आपको ये पता होना चाहिए और आपके एरिया में कितने रुपए यूनिट इलेक्ट्रिसिटी है वो पता होना चाहिए। आप इंटरनेट से भी पता कर सकते हो, आप पुराने इलेक्ट्रिसिटी बिल से भी सारी चीज़ें पता कर सकते हो कि आपके एरिया में कितने यूनिट पर चार्ज लेते हैं इलेक्ट्रिसिटी बिल का।
वैसे ही आपको बस ये पता होना चाहिए कि आपका एसी कितने टन का है और आपको बस यूनिट प्राइस पता होना चाहिए बस। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, सो अगर मेरा एक टन का एसी है तो मैं यहाँ पे डालूंगा थ्री पॉइंट फाइव, ठीक, और इसको मैं मल्टीप्लाई करा दूंगा जितना भी मेरा प्राइस है। अब मैं मान लेता हूँ मेरा यहाँ का प्राइस जो है पाँच रुपये है, सो इतना आ गया कि सत्रह रुपये ये एक घंटे में इलेक्ट्रिसिटी खाएगा। अब आपको ये पता करना है कि पूरे आपके घंटे मान लो आप दिन भर में आप पाँच घंटे चलाते हो तो पाँच घंटे के लिए आपको इसी नंबर को आपको मल्टीप्लाई कराना होगा पाँच से, बस आपको पता चल जाएगा कि पाँच घंटे में मेरा इतनी इलेक्ट्रिसिटी खाता है, ठीक। तो पाँच घंटे में अब आपको निकालना है कि पूरे मंथली यानी कि आपका एक एयर कंडीशन पूरा मंथली कितनी इलेक्ट्रिसिटी खाता है। सो आपके पास जो नंबर आया आपको उसी को मल्टीप्लाई कर देना है थर्टी से बस। सो आपका निकल आएगा कि आपके यहाँ सो आपका जो एसी है वो दो हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये की इलेक्ट्रिसिटी खाएगा एक महीने के अंदर, अगर आप डेली पाँच घंटे यूज़ करोगे तो। ऐसे ही आपको सो मैं मान लेता हूँ मेरा जो एसी है वो डेढ़ टन का है तो उसको मैं पुट करूँगा five point two five into मेरे यहाँ का मैंने प्राइस मान लिया कि सात रुपये पर यूनिट चार्ज है। सो ये मेरा आ गया कि इतने रुपये thirty six point seven five यानी छत्तीस रुपये पिचहत्तर पैसे ये मेरा एक घंटे में इलेक्ट्रिसिटी खाएगा। मैं इसको यूज़ करता हूँ डेली चार घंटे, कि मैं डेली चार घंटे यूज़ करता हूँ। सो अगर डेली मैं चार घंटे यूज़ करता हूँ तो मेरा वन फोर्टी सेवन रुपीज़ आएगा डेली के चार घंटे का। अब मैं इसका टोटली थर्टी दिन का निकालूंगा, यानी कि तीस दिन में मेरी कितने रुपए की खपत आएगी इसको डेली चार घंटे यूज़ करने में। सो मेरे जो डेली की खपत आएगी वो आएगी चार हज़ार चार सौ दस रुपये आएगी एक महीने की खपत। यानी कि अगर मैं इस एसी को डेढ़ टन के एसी को डेली चार घंटे यूज़ करता हूँ तो मेरा जो रुपीज़ का खर्च आएगा वो आएगा चार हज़ार चार सौ दस रुपये। ठीक उसी तरह मैं अपने दो टन के एसी के लिए निकालता हूँ। तो दो टन के एसी के निकालने के लिए मैं पहले सेवन इंटू, अब मैं मान लेता हूँ मेरे यहाँ का प्राइस जो है वो आठ रुपये है, ठीक। अब आपको यहाँ पे मैंने आठ डाल लिया, ये आ गया मेरा फिफ्टी सिक्स रुपीज़, ये मेरा खाएगा ये कि एक घंटे में। अब मैं इसका निकालता हूँ कि मैं डेली इसको तीन घंटे यूज़ करूँगा। तो तीन घंटे यूज़ करने के लिए आपको इसी को मल्टीप्लाई करा देना है थ्री से, मल्टीप्लाई करा दिया थ्री से। फिर इसके बाद मुझे पता चल जाएगा कि मैं अगर डेली तीन घंटे यूज़ करूँगा तो इतनी इलेक्ट्रिसिटी को खाएगा। अब मैं इसका डेली, अब मैं इसका निकालूंगा कि तीस दिन में कितनी इलेक्ट्रिसिटी खाएगा, तो इसको मैं तीस से मल्टीप्लाई करा दूंगा सिंपली, फिर आ जाएगा मेरा ये खाएगा पाँच हज़ार चालीस रुपये पर मंथ, यानी कि इतने रुपये मेरा सिर्फ सिर्फ और सिर्फ इसको डेली तीन घंटे अपने एयर कंडीशन को यूज़ करने में आएगा। सो यही था सिंपल सा तरीका। अब इसको अपने मोबाइल में भी कैलकुलेटर में ओपन करके वहाँ पे भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपने एयर कंडीशन का पर वीक, पर डे और जितना भी आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल निकालना है वो इजीली आप निकाल सकते हैं।